बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं लेसन नंबर नाइन का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर फिफ्टीन, ठीक है? तो ये कहाँ पर है? ये है पेज नंबर 332 पर। और आप लोग को बता दूँ कि इसके पहले के जो भी आपके क्वेश्चंस हैं वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है? तो अगर आप लोग ये जो फाइनल अकाउंट है ना स्टूडेंट्स, अगर आप इसको समझना चाहते हैं तो स्टार्टिंग से वीडियोज़ को देखिएगा, क्योंकि स्टार्टिंग के जो वीडियोज़ है ना उसमें मैंने पूरा बेसिक कंसेप्ट और जो भी फॉर्मेट वगैरह होता है ये सब कुछ समझाया है, ठीक है। इसीलिए अगर आप कोई भी लेसन पढ़ रहे हैं तो आप क्या करो, स्टार्टिंग से सारे वीडियोस को देखो, ठीक है। अगर आप इस तरीके से पढ़ाई करोगे फिर आपको कुछ भी डाउट नहीं आएगा, सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर 15 को सॉल्व करते हैं। तो आ जाइए पेज नंबर 332 पर। सबसे पहले क्वेश्चन को एक बार हम रीड करते हैं और फिर उसके बाद यहाँ पे इसका सॉल्यूशन हम लोग करेंगे, ठीक है। तो देखिएगा इसमें क्या दिया हुआ है कि from the following trial balance of Manish enterprise prepare the trading account, profit and loss account for the year ended thirty first March two thousand nineteen and balance sheet भी हम लोगों को यहाँ पर बनाना है, ठीक है। तो देखिएगा ट्रायल बैलेंस में क्या क्या दिया गया है। चलो अभी पेंसिल ले लो और कुछ भी अगर रहेगा तो आप लिखते जाना कि कौन कहाँ पर जाएगा, ठीक है। चलिए पेंसिल ले लीजिए अपने हाथों में। तो देखिए सबसे पहले क्या आया है स्टूडेंट्स, कैश इन हैंड आया है। तो कैश इन हैंड क्या होता है, असेट्स होता है ना, तो वहां पे लिख लीजिए असेट्स, ठीक है, क्योंकि वो असेट साइड में जाएगा, बराबर। फिर उसके बाद देखिएगा क्या दिया है, ओपनिंग स्टॉक, तो ये कहाँ पे जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में, लिख लो वहां पे ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड। फिर गुडविल, गुडविल क्या होता है स्टूडेंट्स, असेट्स होता है। कैसा असेट है ये गुडविल, तो ये इंटेंजिबल असेट है। इंटेंजिबल असेट मतलब वो असेट होता है जिसको हम छू नहीं सकते, देख भी नहीं सकते, ठीक है। तो गुडविल को ना आप देख सकते हो ना छू सकते हो, इसीलिए ये कैसा असेट है, तो इंटेंजिबल असेट है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे अगला देखिएगा पेटेंट दिया गया है, तो पेटेंट भी इंटेंजिबल असेट ही होता है, ठीक है, तो वो भी असेट साइड में ही जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे कैश एट बैंक दिया है, तो कैश एट बैंक क्या होता है बच्चों, असेट्स होता है। उसके नीचे आ जाइएगा फ्रेट दिया है, तो फ्रेट कहाँ पर जाता है, फ्रेट जाता है ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में। जैसे हम लोग कैरेज इनवर्ड को मतलब इधर लिखते हैं ना, कैरेज इनवर्ड कैसे हम लोग ट्रांसपोर्ट का चार्ज देते हैं, वैसे ही फ्रेट भी होता है, ठीक है। तो इसीलिए फ्रेट कहाँ पे जाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में। फिर उसके बाद यहाँ पे अगला देखिएगा पावर एंड फ्यूल दिया गया है, तो पावर और फ्यूल कहाँ पर लगता है, फैक्ट्री के अंदर। अब ये फैक्ट्री से रिलेटेड है, यानी कि वो ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में ही जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आगे देख लीजिएगा फर्नीचर दिया गया है, फर्नीचर असेट्स होता है। फिर परचेस कहाँ पे जाता है, trading account debit side. Mobile charges ये कहाँ पे जाएगा, मोबाइल का चार्ज हमने पे किया तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में जाएगा। उसके बाद से फैक्ट्री का यहाँ पे सैलरी दिया गया, देखो ये सैलरी कैसा है, तो फैक्ट्री का है, फैक्ट्री से रिलेटेड मतलब ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में जाएगा, ठीक है। ये मैंने क्या लिखा है मिटा दूँ।
चलो फिर उसके बाद यहाँ पे आगे देख लेते हैं, कहाँ तक पहुँचे थे। हाँ, ये जो रिपेयर्स है ना बच्चों, ये कहाँ पर जाएगा, तो ये जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में, ठीक है। मतलब यहाँ पे देखो अगर कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है ना, जैसे रिपेयर अगर लिखा रहता कि फैक्ट्री रिपेयर, ठीक है, तो फिर हम इसको कहाँ पे लेकर के जाते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट में लेकर के जाते हैं। लेकिन यहाँ पे इन्होंने ऐसा कुछ लिखा नहीं है, बस रिपेयर दिया है, तो हम कैसे माने कि वो आ, मतलब वो फैक्ट्री का है, ठीक है। इसीलिए हम क्या करेंगे, इसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ही इसको लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे अगला देखिएगा लाइटिंग दिया गया। अगेन अगर लाइटिंग मतलब फैक्ट्री लाइटिंग दिया रहता तो फिर हम उसको ट्रेडिंग अकाउंट में लेकर के जाते, लेकिन यहाँ पर बस इन्होंने लाइटिंग ही दिया है, इसीलिए ये जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, ठीक है। उसके बाद कैरेज आउटवर्ड दिया है तो कैरेज आउटवर्ड यहीं पे जाता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, हम जानते ही हैं। उसके बाद क्या है बच्चों, प्रोफेशनल चार्जेस। तो प्रोफेशनल चार्जेस मतलब दिया गया तो वो भी फैक्ट्री से रिलेटेड तो है नहीं, प्रोडक्शन प्रोसेस से रिलेटेड है नहीं, इसके लिए कहाँ पर जाएगा ये वाला एक्सपेंस, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में जाएगा। उसके बाद से प्रोफेशनल, अच्छा प्रोफेशनल तो हो गया ना, डेटर्स क्या होता है, असेट्स होता है, बराबर। उसके बाद प्लांट एंड मशीनरी, ये भी असेट्स होता है। ऑफिस इक्विपमेंट्स, तो ये क्या होते हैं, ऑफिस के जो इक्विपमेंट्स हैं वो सब आपके पास है, ठीक है, तो वो आपके लिए क्या हो जाएगा, असेट ही हो जाएगा ना, ठीक है, इसीलिए ये हो जाएगा बच्चों असेट, वहां पे लिख लो। कैरेज इनवर्ड कहाँ पे जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में, बराबर। तो यहाँ पे हमने डेबिट बैलेंसेस देख लिए, अभी क्रेडिट बैलेंसेस देख लेते हैं। तो कैपिटल लाइबिलिटी साइड में जाता है, बैंक लोन लाइबिलिटी है, बिल्स पेएबल लाइबिलिटी है, क्रेडिटर्स ये भी लाइबिलिटी है। फिर जनरल रिजर्व, हाँ देखो ये नया आया, अभी तक नहीं आया था ना जनरल रिजर्व, तो याद रख लो बच्चों, ये जो जनरल रिजर्व होता है ना, ये कहाँ पे जाता है, तो ये लाइबिलिटी साइड में ही जाता है, ठीक है। जनरल रिजर्व ये लाइबिलिटी होता है, याद रहेगा ना आप लोगों को, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, डिविडेंड, डिविडेंड हमको रिसीव्ड हुआ, तो ये कहाँ पे जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के ये क्रेडिट साइड में, ठीक है। अगला यहाँ पर क्या दिया है, इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट, यानी फिक्स्ड डिपॉजिट के ऊपर जो इंटरेस्ट हमें मिल रहा है ना वो, ठीक है, तो इंटरेस्ट मिल रहा है यानी कि आपका इनकम ही हो रहा है, इनकम हो रहा है तो कहाँ पर जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में। उसके बाद सेल्स दिया है तो सेल्स कहाँ पे जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस हमने देख लिया, एडजस्टमेंट भी चलो देख लेते हैं। तो सबसे ऊपर है क्लोजिंग स्टॉक, तो इसके दो इफेक्ट्स होते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड और दूसरा असेट्स, बराबर। एडजस्टमेंट नंबर टू देखिएगा स्टूडेंट्स, इसमें क्या लिखा है कि write off fifty percent patents depreciation plant and machinery by ten percent per annum and office equipment, इसके ऊपर डेप्रिसिएशन दिया गया है ट्वेंटी परसेंट का, ठीक है। तो डेप्रिसिएशन तो आप लोगों को समझ में आता है, है ना, लेकिन ये राइट ऑफ का मतलब क्या हुआ, तो देखो बच्चों आप लोगों को बताती हूँ। जैसे कि प्लांट एंड मशीनरी और जो ऑफिस इक्विपमेंट है इनका कैसे वैल्यू डिक्रीज हो रहा है, तो हमने क्या नाम दिया, डेप्रिसिएशन, ठीक है। वैसे ही जब भी पेटेंट का वैल्यू डिक्रीज होता है ना, मार्केट वैल्यू, ओके, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, राइट ऑफ बोलते हैं, यानी कि इतने से जो उसका वैल्यू है वो कम हो गया, ठीक है। तो कितना वैल्यू इसका कम हो रहा है, फिफ्टी परसेंट का। तो क्या करना है, कैसे करना है, सारी चीजें आप लोगों को बताऊंगी। बस अभी जाओ और पेटेंट को जाकर के टिक कर लो, ठीक है। अभी जितना बताया उतना समझ में आया ना, वैल्यू क्या हो रहा है पेटेंट का, डिक्रीज हो रहा है, ओके।
याद रखना ये डेप्रिसिएशन के जैसा ही है, बस यहाँ पे इनटेंजिबल असेट के लिए हमने ये वर्ड यूज कर लिया राइट ऑफ। ओके क्लियर। चलिए प्लांट एंड मशीनरी को आप जाइए टिक कर लीजिए, और जो ऑफिस इक्विपमेंट है ना स्टूडेंट्स उसको भी जाओ और जा करके फटाक से टिक कर लो। चलो कर लिया, अच्छी बात है। अब तीसरा देखिएगा यहाँ पर क्या दिया है, reserve for bad debts is to be created 5% and discount on debtors 2%। तो चलिए जाइए ऊपर और जो डेटर्स है ना उसको दो बार टिक करना, यानी कि हमें तीन लाइन छोड़ना पड़ेगा क्योंकि इसके ऊपर दो, मतलब एक तो हमें आरडीडी यहाँ पे कैलकुलेट करना पड़ेगा और दूसरा वो जो डिस्काउंट होता है ना वो भी, ठीक है। इसलिए आप जाओ और जा करके उसको टिक कर लो। ओके चलो अब आगे चलते हैं। अगला यहाँ पर क्या दिया है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, मोबाइल चार्जेस और फ्रेट। चलो अभी आप जाओ और मोबाइल चार्जेस और जो फ्रेट है ना उसको भी जा करके टिक कर लो, क्योंकि इसके ऊपर भी क्या है बच्चों, एडजस्टमेंट है, मोबाइल चार्जेस और फ्रेट। जाइए ऊपर जा करके टिक कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगला दिया है चार्ज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो कैपिटल के ऊपर इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट किया जाता है हम जानते ही हैं, बराबर। फिर यहाँ पे लास्ट में है कि goods of rupees two thousand distributed as free sample. तो इसका क्या करना है बताऊँ आप लोगों को, अभी बता दूँ या फिर बाद में? चलो बाद में बताती हूँ, ठीक है, एकदम लास्ट में बताऊंगी, वरना अभी आप सोचते बैठोगे। ओके चलो हमने ये पूरा क्वेश्चन तो पढ़ लिया, आप चलो इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फॉर्मेट बना लीजिएगा मेरे साथ साथ। क्या लिखोगे, क्या नाम है, मनीष एंटरप्राइज। क्या लिखेंगे हम इधर, in the books of Manish enterprise. चलिए हम लिख लेते हैं, आप भी लिख लो मेरे साथ साथ, फॉर्मेट बना लो। लास्ट क्वेश्चन है, अब तो पक्का मेरे साथ साथ करो, मनीष एंटरप्राइज। फिर हम क्या लिखेंगे, trading account for the year ended thirty first March, कौन सा सन है, 2019, 2019, बराबर। फिर उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे profit and loss account for the year ended thirty first March 2019, और यहाँ पर भी वही बात लिखेंगे कि balance sheet as on thirty first March 2019, ठीक है। और क्या क्या होता है आप जानते ही हैं, इधर लाइबिलिटीज आता है, उधर असेट्स आते हैं। फिर दो कॉलम्स हम लोग अमाउंट के लिए बनाते हैं, एक तो इनर वाला, दूसरा आउटर वाला, ठीक है। तो आप लोगों ने भी बनाया ही होगा। चलो अभी इसका हम सॉल्यूशन शुरू करते हैं। तो सबसे पहले डेबिट बैलेंस में देखिएगा क्या दिया है, कैश इन हैंड। तो कैश इन हैंड क्या होता है बच्चों, असेट होता है ना। तो यहाँ पे हम आएंगे और लिखेंगे कैश इन हैंड। टेक्स्ट बुक में देखते जाओ और मेरे साथ साथ आप लोग लिखते जाओ। कैश इन हैंड कितना दिया है, 5200। तो यहाँ पे हम डायरेक्टली आएंगे और आउटर कॉलम में लिख देंगे 5200। उसके बाद क्या है बच्चों, ओपनिंग स्टॉक कितना, 10,370। तो आ जाइए यहाँ पर और लिखिए टू ओपनिंग स्टॉक।
दस हज़ार तीन सौ सत्तर, बराबर। अगला यहाँ पर देखिएगा गुडविल दिया है, तो गुडविल क्या होता है बच्चों, ये असेट्स होता है, तो आ जाइए गुडविल में और यहाँ पर हम लिख देंगे गुडविल। कितना दिया था, शायद से दस हज़ार दिया था, एक बार मैं देख लेती हूँ, टेन थाउजेंड, इतना ही है ना, जी हाँ। फिर उसके बाद पेटेंट्स दिया गया, तो पेटेंट के ऊपर क्या है, एडजस्टमेंट है ना, याद रखना, यानी कि हमें एक लाइन छोड़ना पड़ेगा। तो चलो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ पेटेंट्स चार हज़ार, एक लाइन छोड़ देते हैं फॉर एडजस्टमेंट, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे अगला देखिएगा स्टूडेंट्स क्या दिया है, कैश एट बैंक। तो ये क्या होता है, असेट्स होता है ना, तो ये असेट साइड में जाएगा, हम क्या लिखेंगे, कैश एट बैंक, कितना, चार हजार चार सौ। उसके बाद यहाँ पर अगला दिया है फ्रेट, तो फ्रेट कहाँ पर जाता है, दो हज़ार पाँच सौ दिया है, देखिए यहाँ पे आएगा टू फ्रेट। अच्छा परचेज यहाँ पर दिया गया है क्या, परचेज दिया था शायद से, जी हाँ परचेज दिया गया और परचेज रिटर्न यहाँ पे नहीं दिया, बस परचेज दिया है, तो हमें एक लाइन उसके लिए हम छोड़ देते हैं। यहाँ पे लिखते हैं टू फ्रेट, अमाउंट कितना था इसका, दो हज़ार पाँच सौ था, दो हज़ार पाँच सौ, ठीक है। इसके ऊपर एडजस्टमेंट है, जी हाँ, तो हम इसका अमाउंट जो है वो इधर ही लिखेंगे, अंदर ही लिखेंगे। उसके बाद देखिएगा क्या दिया है स्टूडेंट्स, पावर एंड फ्यूल। तो पावर एंड फ्यूल कहाँ पर जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में। अमाउंट कितना दिया है, एक हज़ार पाँच सौ, तो यहाँ पे हम लिख देंगे, एक लाइन छोड़ देते हैं, टू पावर एंड फ्यूल, ठीक है। और इसका अमाउंट हम देख लेते हैं एक हज़ार पाँच सौ। नेक्स्ट वन देख लीजिएगा क्या दिया है बच्चों, फर्नीचर। तो फर्नीचर क्या होता है, असेट्स होता है, और इसके ऊपर एडजस्टमेंट है क्या, नहीं है, इसके ऊपर तो नहीं देखा था हमने, तो फर्नीचर का डायरेक्ट अमाउंट हम लोग बाहर लिख देंगे। चलिए यहाँ पे लिखते हैं फर्नीचर कितना, बारह हजार, समझ रहे हो ना कैसे कर रही हूँ मैं। फिर उसके बाद देखिएगा यहाँ पे फर्नीचर के बाद आ, क्या दिया है, परचेज। तो परचेज क्या होता है, मतलब कहाँ पर जाता है, परचेज आता है ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में, ठीक है। तो चलिए लिख देते हैं, और इसका अमाउंट दिया है पैंतीस हज़ार दो सौ साठ। चलो आ जाओ यहाँ पे हम लिखते हैं पैंतीस हज़ार दो सौ साठ, क्या है ये, परचेज, तो लिखेंगे हम टू परचेज।
मेरे साथ बोल बोल करके लिखो, परचेज जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड, बार बार बोलो, ठीक है। बार बार वैसे बोलने से नहीं याद होगा, आप जब प्रैक्टिस करोगे आपको खुद ही याद हो जाएगा, ओके। बस ऐसे ही बोल दी बोलने के लिए। उसके बाद क्या है, मोबाइल चार्जेस। तो मोबाइल चार्जेस का अमाउंट कितना दिया है, तीन हज़ार दो सौ, और ये कहाँ पर जाएगा, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों टू मोबाइल चार्जेस। भूल गए इसका अमाउंट, देखो कितना था, तीन हज़ार दो सौ। फिर यहाँ पर आगे देखिएगा क्या दिया है, मोबाइल चार्जेस के बाद फैक्ट्री सैलरी। तो देखो फैक्ट्री का जो सैलरी है वो कितना दिया है, दो हज़ार चार सौ। कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा। हम क्या लिखेंगे, टू फैक्ट्री सैलरी, सैलरीज दो हज़ार चार सौ, ठीक। फिर उसके बाद यहाँ पे अगला देख लीजिएगा बच्चों क्या दिया, रिपेयर्स। तो रिपेयर्स कहाँ पर जाएगा, बताया था ना आप लोगों को, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में, जिसका अमाउंट कितना दिया है आठ सौ। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं और क्या लिखेंगे, टू रिपेयर्स आठ सौ। उसके बाद नेक्स्ट वन देख लीजिएगा, यहाँ पर लाइटिंग का खर्चा कितना दिया है, एक हज़ार। तो हम इधर लिखेंगे स्टूडेंट्स टू लाइटिंग, जिसका खर्चा है एक हज़ार। तो ये लीजिए हमने यहाँ पर लिख दिया एक हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे लाइटिंग का भी हो गया। उसके बाद क्या है बच्चों, कैरेज आउटवर्ड, जो कितना दिया है तीन सौ साठ। तो कैरेज आउटवर्ड कहाँ पर जाता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में जाता है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू कैरेज आउटवर्ड, ये आउटवर्ड है, ठीक है, और इसका अमाउंट है तीन सौ साठ। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया बच्चों तीन सौ साठ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगला देखिएगा प्रोफेशनल चार्जेस दिया गया है, ये कितना दिया है, तो एक हज़ार दो सौ चालीस। प्रोफेशनल चार्जेस कहाँ पर आएगा, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में ही आएगा। इसका अमाउंट था एक हज़ार दो सौ चालीस। यहाँ पे लिख देते हैं to professional charges, professional charges, ठीक है। चलिए आगे चलिए, अगला देख लेते हैं डेटर्स। तो डेटर्स के ऊपर कितने बार टिक किए हो, दो बार किए हो ना, यानी कि तीन से चार लाइन तो छोड़ना ही पड़ेगा। तो चलो यहाँ पर हम आ जाते हैं और लिखते हैं स्टूडेंट्स डेटर्स, बराबर। इसका अमाउंट देख लो कितना दिया है, चालीस हजार। फिर यहाँ पे अगला है प्लांट एंड मशीनरी, जिसके ऊपर क्या था, एडजस्टमेंट था, तो इसके लिए डेटर्स के लिए इतना लाइन छोड़ दो और फिर यहाँ पर हम लिखते हैं प्लांट एंड मशीनरी, ठीक है, जिसका अमाउंट देखिएगा कितना दिया है, तेरह हज़ार सात सौ। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे ऑफिस इक्विपमेंट दिया गया है कितना, दस हज़ार का। तो चलिए यहाँ पर हम लिख देते हैं इधर ऑफिस इक्विपमेंट, इसके ऊपर भी एडजस्टमेंट है, यानी कि हमें एक लाइन छोड़ना पड़ेगा, टेन थाउजेंड। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे कैरेज इनवर्ड दिया गया है, तो कैरेज इनवर्ड कहाँ पर जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे और क्या लिखेंगे, कैरेज इनवर्ड, देखिएगा टू कैरेज इनवर्ड। ठीक है, इसका अमाउंट दिया गया है कितना, सात सौ सत्तर। तो ये लीजिए मैंने इसके सामने लिख दिया बच्चों seven hundred and seventy. Okay, clear हुआ आपको? तो यहाँ पे हमने डेबिट साइड के जो भी चीज़ें दी गई थी सबको उनके जगह पे पहुँचा दिया है। अभी क्रेडिट साइड में देखिएगा सबसे ऊपर क्या दिया है, कैपिटल। तो कैपिटल कहाँ पर जाता है, लाइबिलिटी साइड में। तो यहाँ पर हम आएंगे और क्या लिखेंगे बच्चों, कैपिटल, जिसका अमाउंट यहाँ पे दिया गया है पचास हज़ार। तो ये लीजिए लिख दिया मैंने इधर पचास हज़ार, ठीक है, पचास हज़ार। फिर उसके बाद यहाँ पे अगला दिया है बैंक लोन। तो बैंक लोन क्या होता है, लाइबिलिटी होता है ना। तो चलो अभी फटाफट से लिखते जाते हैं। यहाँ पर लिखेंगे बैंक लोन, और ड्राइंग इसमें दिया था क्या, ड्राइंग तो नहीं था, मतलब हमें ज़्यादा लाइन यहाँ पे नहीं छोड़ना पड़ेगा, फिर भी छोड़ देते हैं, चलो इतना तो छोड़ ही देते हैं। यहाँ पे लिखेंगे बैंक लोन, जिसका अमाउंट यहाँ पे दिया गया है पंद्रह हज़ार। तो हम इधर लिख देंगे बच्चों इसके सामने पंद्रह हज़ार, बैंक लोन फिफ्टीन थाउजेंड। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे अगला है बिल्स पेएबल, कितना, एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो बिल्स पेएबल भी क्या होता है, लाइबिलिटी ही होता है। तो हम इधर लिखेंगे बच्चों बिल्स पेएबल और इसका अमाउंट है एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये लीजिए हमने यहाँ पे लिख दिया स्टूडेंट्स एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड। उसके बाद देखिएगा क्रेडिटर्स दिया गया है, तो हम इधर लिख देंगे क्रेडिटर्स, और इसके ऊपर कुछ भी एडजस्टमेंट वगैरह नहीं था तो ऐसे ही जाने दो इसको। और इसका अमाउंट है thirty eight thousand two hundred and sixty. तो यहाँ पे हम लिख देते हैं thirty eight thousand two hundred and sixty. ठीक है, उसके बाद यहाँ पे अगला है जनरल रिजर्व। तो ये क्या होता है, बताया था ना लाइबिलिटी होता है, याद रख लो जनरल रिजर्व। इसके सामने आना चाहिए एक हज़ार पाँच सौ, ठीक है। और ये क्रेडिटर देखो इसके सामने thirty eight thousand two sixty, इसके सामने है कि नहीं, थोड़ा नीचे चला गया ना, Thirty eight thousand two hundred and sixty. अब बोलो सामने ही होगा। हम्म ठीक है, और वो एक हज़ार पाँच सौ। चलिए फिर उसके बाद क्या है बच्चों, डिविडेंड। तो डिविडेंड कहाँ पर जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में, है ना, क्योंकि ये डिविडेंड हमें मिला है, रिसीव हुआ, यानी कि हमारा इनकम है, ठीक है, इसीलिए डिविडेंड को यहाँ पर लिखेंगे। चलो इसका अमाउंट हम देख लेते हैं। तो कितना दिया है बच्चों, दो हज़ार। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया दो हज़ार, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगला देखिएगा, interest on fixed deposit. Fixed deposit के ऊपर हमें इंटरेस्ट मिल रहा है, यानी कि हमारा इनकम हो रहा है, तो हम इधर क्या लिखेंगे, by interest on fixed deposit, interest on fixed deposit. इसका अमाउंट देख लीजिएगा तीन हज़ार चार सौ चालीस। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया बच्चों तीन हज़ार चार सौ चालीस, और इसको थोड़ा ना कैपिटल में लिखो, ये एफ को कैपिटल में बनाओ, फिक्स्ड डिपॉजिट, ठीक है। चलो ये काम भी हमने कर लिया। उसके बाद क्या है बच्चों, सेल्स। तो सेल्स कहाँ पे जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में। तो यहाँ पर हम आएंगे और क्या लिखेंगे, बाय सेल्स, ठीक है। और जिसका अमाउंट यहाँ पर दिया गया है, कितना दिया है, चालीस हज़ार। तो ये लीजिए हमने यहाँ पर लिख दिया चालीस हज़ार, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस में जो कुछ भी दिया गया था सबको उनके जगह पे हमने पहुंचा दिया है। अब बारी है एडजस्टमेंट की। इतनी बातें आपको अच्छे से समझ में आई ना। चलिए अभी एडजस्टमेंट पे हम लोग चल चलते हैं। तो सबसे पहले क्या है बच्चों, यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक दिया गया है। तो बताइए क्लोजिंग स्टॉक के दो इफेक्ट्स कौन-कौन से होते हैं। देखो इतने सारे क्वेश्चंस मैंने करवा दिया, अब आपको कमेंट करके बताना होगा। जल्दी से जाइए और कमेंट करके बताइए कि क्लोजिंग स्टॉक के दो इफेक्ट्स कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। जाइए कमेंट करके बताइए, तब तक मैं सोचती हूँ, मुझे भी, मैं भी भूल गई कहाँ पे जाएगा। लिख दिया सब लोगों ने। चलो अभी मैं आप लोगों को बता देती हूँ इसके दो इफेक्ट्स कौन-कौन से होते हैं। पहला तो ये जाता है ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में, क्या लिखते हैं यहाँ पर, बाय क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। और इसका दूसरा इफेक्ट कहाँ पर जाता है, तो एसेट साइड में। हम इधर क्या लिखेंगे, क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। चलिए अब इसका अमाउंट हम देख लेते हैं कितना दिया है, बत्तीस हज़ार। तो इधर आ जाइए और यहाँ पे हम लिख देंगे थर्टी टू थाउजेंड, और यहाँ पर भी क्या आएगा स्टूडेंट्स, थर्टी टू थाउजेंड, ठीक। फिर यहाँ पे अगला देख लीजिएगा एडजस्टमेंट नंबर टू, ठीक है। यहाँ पे वो राइट ऑफ वाला आ ही गया। तो पेटेंट जो है ना वो राइट ऑफ हुआ है, कितने से राइट ऑफ हुआ है बच्चों, तो आ, कितने परसेंट से, तो फिफ्टी परसेंट से, बराबर। तो देखिएगा यहाँ पर ये जो पेटेंट्स है ना कहाँ पे गया ये, ठीक है, ये इसका पूरा अमाउंट कितना दिया है, चार हज़ार। अब इसका आधा कितना हो जाएगा, दो हज़ार होगा ना। फिफ्टी परसेंट मतलब क्या होता है, आधा, ठीक है। तो फोर थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट निकालो यहाँ पर, चलो मैं आपको निकाल के बताती हूँ।
फोर थाउज़ेंड का पचास प्रतिशत निकालिए, यानी कि फिफ्टी अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, ज़ीरो से ज़ीरो को कैंसिल कर दो, इससे इसको कैंसिल कर दो, मल्टीप्लाई करो, फाइव फोर सा क्या होता है ट्वेंटी, यानी कि कितना आया बच्चों दो हज़ार, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखो जब भी किसी असेट्स की वैल्यू डिक्रीज होती है तो हम माइनस करते हैं ना, जैसे कि प्लांट एंड मशीनरी अगर डेप्रिशिएट हो रहा है तो उतने से हम क्या करते हैं उसको माइनस करते हैं, बराबर। तो यहाँ पर भी तो वही हो रहा है ना, रिटेन ऑफ का मतलब क्या हुआ कि जो इसका वैल्यू है वो डिक्रीज हो रहा है। अब अगर इसका वैल्यू डिक्रीज हो रहा है तो हमें माइनस करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस रिटेन ऑफ। पेटेंट क्या हो गया, रिटेन ऑफ हो गया। तो चलो यहाँ पे लिखो, मतलब इसका वैल्यू डिक्रीज हो गया, कितने से हुआ 2000 से, यहाँ पे लिख देना 2000, माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 4000 में से 2000 को घटा दो, यहाँ पर आ जाएगा कितना 2000, ठीक है। तो ये लीजिए हमने लिख दिया, ठीक है। फिर उसके आगे देखिएगा प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर डेप्रिसिएशन दिया है टेन परसेंट का, तो प्लांट एंड मशीनरी ये रहा। अभी डेप्रिशिएट मतलब इसको डेप्रिशिएट करना है कितने परसेंट से, तो टेन परसेंट से। तेरह हज़ार सात सौ का टेन परसेंट क्या होगा, बताया था ना आप लोगों को, जब भी टेन परसेंट निकालना हो तो एक जीरो कम कर देने का। तो यहाँ से ना आप ना एक जीरो कम कर दो, यानी कि वन थ्री सेवन जीरो आ जाएगा, डबल जीरो था ना, तो एक जीरो मैंने हटा दिया। अब चलो इसको माइनस कर देते हैं, तो यहाँ पे आएगा जीरो, इधर दस में से सात गया तो तीन, ठीक है, दस में सात गया तीन, छः में से तीन जाएगा तो तीन, यहाँ पे छः बचेगा ना, छः में से तीन गया तीन, और तीन में से एक जाएगा तो दो, और यहाँ पे आ जाएगा एक, यानी कि बारह हज़ार तीन सौ तीस यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। और जो ऑफिस इक्विपमेंट है ना स्टूडेंट्स, इसके ऊपर ट्वेंटी परसेंट का डेप्रिसिएशन दिया गया है, तो चलिए डेप्रिसिएशन को यहाँ से हम लोग माइनस कर देते हैं। क्या लिखेंगे, डेप्रिसिएशन कितने परसेंट का है, ट्वेंटी परसेंट का है। अब ये जो दस हज़ार यहाँ पे दिया गया है, इसका ट्वेंटी परसेंट कितना होगा, तो चाहो तो आप इसका मन में भी कैलकुलेशन कर सकते हो, बाकी अगर आपको लिख करके करना है तो वैसे भी करो। चलो आपको मन में बताती हूँ कैसे होगा। जैसे कि यहाँ पर क्या है, दस हज़ार है ना, तो इसका टेन परसेंट निकालो, बोलो इसका टेन परसेंट कितना आएगा, एक जीरो कम कर दो कितना, एक हज़ार, ठीक है। हमें कितना चाहिए, हमें ट्वेंटी परसेंट चाहिए ना, तो अब ये जो टेन परसेंट आया है इसका दोगुना कर दो, ट्वेंटी परसेंट मिल जाएगा। तो टेन थाउजेंड का दो गुना करो, टू से इसमें मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो जाएगा, दो हज़ार हो जाएगा। यानी कि ऑफिस इक्विपमेंट का डेप्रिसिएशन कितना आ गया बच्चों, दो हज़ार, ठीक है, समझ पाए। चलो आपको यहाँ पे अच्छे से कैलकुलेशन करके भी बता देती हूँ। टेन थाउजेंड का twenty percent, zero zero cancel कर दो, मल्टीप्लाई करो, देखो दो हज़ार आए कि नहीं, वही तो मैं कब से बोल रही थी आप लोगों को। चलिए यहाँ पे मैं लिख देती हूँ दो हज़ार, ठीक है। अब माइनस कर देंगे तो दस हज़ार में से दो हज़ार गया तो कितना आएगा बच्चों, आठ हज़ार यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब इनका तो ये पहला इफेक्ट था, अभी दूसरा इफेक्ट कहाँ पे जाएगा, तो अगर किसी भी असेट्स का वैल्यू कम होता है तो बताइए वो आपके लिए फ़ायदा होगा कि नुकसान होगा, सोचो अच्छे से सोचो, वो आपका एक्सपेंस होगा या फिर इनकम होगा, एक्सपेंस होगा ना। और अगर वो एक्सपेंस है, सुनो एक्सपेंस भी दो तरीके के, एक तो प्रोडक्शन से रिलेटेड, दूसरा ऑफिस से रिलेटेड, ठीक है। तो ये जो प्रोडक्शन मतलब ये जो एक्सपेंस दिया गया है ये हमारा प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो अगर ये प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है तो फिर ये ट्रेडिंग अकाउंट में जाने का इसका कोई सवाल ही नहीं उठता, तो कहाँ पर जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में, ठीक है।
चलिए यहाँ पर आइए और हम मतलब और हम लिखते हैं, क्या लिखेंगे बच्चों, to depreciation on, depreciation, depreciation on किसके किसके ऊपर डेप्रिसिएशन है, तो पहले यहाँ पे लिख दो प्लांट एंड मशीनरी, ठीक है। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, तो ऑफिस इक्विपमेंट, और वो जो है ना पेटेंट, वो भी आप यहीं पर लिख दो, क्योंकि इसका भी वैल्यू क्या हो रहा है, डिक्रीज ही तो हो रहा है ना, तो इसीलिए इसको भी यहीं पे लिख दीजिए, ठीक है। चलिए सभी का अमाउंट लिख देते हैं। तो प्लांट एंड मशीनरी कितना, एक तीन सात जीरो, और ऑफिस इक्विपमेंट कितना बच्चों, दो हज़ार। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं दो हज़ार, और पेटेंट कितना, कितना था, दो हज़ार। चलो अब इन सभी का टोटल करके हम इधर बाहर लिख देते हैं, तो दो दो चार हज़ार, रुको यहाँ पे आ जाएगा जीरो, इधर आ जाएगा सात, ठीक है सात, और इधर आ जाएगा तीन, दो दो चार एक पाँच, यानी कि पाँच हज़ार तीन सौ सत्तर ये आ गया, ठीक है, दो दो चार, हाँ बराबर है। तो चलो हमने यहाँ पे एडजस्टमेंट नंबर टू भी कंप्लीट कर लिया, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा बच्चों क्या दिया है, reserve for bad debts is to be created five percent and discount on debtors two percent. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो डेटर्स है ना उसके ऊपर कितने परसेंट का, पाँच परसेंट का आरडीडी क्रिएट करते हैं। रिजर्व फॉर बैड डेट्स का मतलब क्या होता है, आरडीडी, ये क्या है, न्यू आरडीडी है, ठीक है। तो चलिए आ जाइए डेटर्स में, यहाँ पे हम लिखेंगे माइनस न्यू आरडीडी, कितना परसेंट का है, पाँच परसेंट का, ठीक है, at the rate of five percent. यहाँ पे तो लिखा भी नहीं पा रहा है, चलो मैं इधर लिखती हूँ, ठीक, फाइव परसेंट। तो ये जो फोर्टी थाउजेंड है इसका फाइव परसेंट कितना होगा, देखो यहाँ पे कैलकुलेशन करके आप लोग को बता देती हूँ, फाइव अपॉन हंड्रेड बराबर, डबल जीरो से डबल जीरो को कैंसिल कर दो और मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फोर ज़ा यहाँ पे आ जाएगा बच्चों ट्वेंटी, और ये दो जीरो यहाँ पर, यानी कि दो हज़ार आ जाएगा। इतना ही आएगा ना, एक बार फिर से मैं आप लोगों को मतलब एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। तो देखिए डबल जीरो से double zero cancel, five four से ट्वेंटी और ये दो जीरो यहाँ पे, यानी कि दो हज़ार आ गया, ठीक है। तो चालीस हज़ार में से दो हज़ार को माइनस कर दो, कितना आएगा, थर्टी एट थाउजेंड। ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया बच्चों थर्टी एट थाउजेंड, ठीक है। फिर उसके बाद देखिएगा आगे इसी में क्या दिया है, उसी वाले एडजस्टमेंट में देखो डिस्काउंट ऑन डेटर्स, यानी कि जो डेटर्स है ना इसके ऊपर डिस्काउंट भी दिया गया। जो डिस्काउंट हम देते हैं अपने सामने वाले, मतलब जो भी हमारा डेटर रहता है उसको क्यों देते हैं, ताकि वो हमें तुरंत के तुरंत पेमेंट कर सके, ठीक है, वो हमें जल्द से जल्द पेमेंट करे, इसके लिए हम उसको डिस्काउंट देते हैं, ठीक है। तो अगर आप डिस्काउंट दे रहे हो, अगर आपने मतलब डिस्काउंट दिया तो वो पैसा आपको नहीं मिलेगा ना, जितना भी मिलने वाला था उसमें से उतना पैसा आपको नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा यानी आपको माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो यहाँ पर हम माइनस कर देते हैं, क्या लिखेंगे, ये है provision for discount on debtors, यहाँ पे लिखो provision for discount on debtors, provision for discount on debtors, ठीक है, कितने परसेंट का, तो यहाँ पर दिया गया है दो परसेंट का। अब दो परसेंट हम कैसे निकालेंगे, देखिएगा टू परसेंट हमें कैलकुलेट करना है ना। चलो आपको यहीं पे कैलकुलेशन करके बता देती हूँ, थोड़ा छोटा छोटा लिखूंगी। Two upon hundred, double zero से डबल ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, और फिर देखो double zero double zero cancel, two zero zero, two eight ज़ा सिक्सटीन, वन आएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स वन सेवन, यानी कि सात सौ साठ यही आएगा। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, इतना ही आएगा। Double zero double zero cancel, two zero zero, two eight ज़ा सिक्सटीन वन, टू थ्री ज़ा सिक्स वन सेवन, ठीक है जी हाँ एकदम सही है। अब हम एक काम करते हैं, चलो माइनस कर देते हैं। तो थर्टी एट थाउजेंड में से इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा जीरो, दस में से छः गया तो चार, और नौ में सात जाएगा तो दो, फिर यहाँ पे कितना बचा है सात, और यहाँ पे तीन, यानी कि thirty seven thousand two hundred and forty यहाँ पर आ चुका है, बराबर। ये तो इसका पहला इफेक्ट था। अभी दूसरा इफेक्ट किधर जाएगा, तो ये भी आपके लिए एक्सपेंस है, ये भी एक्सपेंस है, तो अगर ये दोनों एक्सपेंस है तो कहाँ पर जाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। तो पहले हम इसको लिख लेते हैं। ये क्या है बच्चों, हमारा न्यू आरडीडी है ना, तो हमने यहाँ पे बैड डेट का पूरा फॉर्मेट तो नहीं बनाया है, लेकिन कोई बात नहीं, फॉर्मेट नहीं बनाया तो ऐसे ही हम लोग इसको अलग से भी लिख करके दिखा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम दिखा देते हैं। यहाँ पर क्या लिखेंगे, टू रिजर्व फॉर रिजर्व, सही है ना, फॉर बैड डेट्स, ठीक है। न्यू आरडीडी भी लिख सकते हो, चलेगा, पर ये लिख दो अच्छा रहेगा। कितना आया था, देखो यहाँ पर दो हज़ार, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगी बच्चों डायरेक्टली दो हज़ार, ठीक है। और वो जो डिस्काउंट ऑन डेटर्स दिया गया है वो भी तो हमारे लिए नुकसान ही होगा ना, एक्सपेंस ही होगा, बराबर। तो इसके लिए हम इसको यहाँ पे क्या लिखेंगे, to provision for discount on debtors, provision for discount on debtors कितना आया था, सात सौ साठ, तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया सेवन हंड्रेड एंड सिक्सटी, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से ये वाला जो एडजस्टमेंट था स्टूडेंट्स, ये भी यहाँ पे होता है कंप्लीट, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। अगला यहाँ पे एडजस्टमेंट नंबर कौन सा, फोर, ओके। तो इसमें देखिएगा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस में मोबाइल चार्जेस के ऊपर तीन सौ और फ्रेट के ऊपर पाँच सौ। मोबाइल चार्जेस कहाँ पर था, यहाँ पर था, मैंने इसको टिक क्यों नहीं किया, ओके, मतलब इसके ऊपर भी एडजस्टमेंट था। चलिए कोई बात नहीं, हम इसको नीचे ला करके लिख लेंगे, है ना, हमें तो सब पता है। तो एक काम करते हैं, मोबाइल चार्जेस को यहाँ से हटाते हैं। चलिए यहाँ पे नीचे आप लोग आ जाइए और किसी को तो ऊपर भेज देते हैं। किसको भेजें, कोई ऊपर जाने लायक है ही नहीं। चलो जान दो, इधर ही मैं मोबाइल चार्जेस पहले लिखती हूँ, टू मोबाइल चार्जेस, या फिर एक काम करते हैं ना, ये रिपेयर को इधर नीचे बुला लेते हैं। चलो इधर और रिपेयर को नीचे बुला लेते हैं, टू रिपेयर। रिपेयर का अमाउंट कितना है, आठ सौ, ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया आठ सौ, ठीक है। और अभी इसका जो एडजस्टमेंट है वो हम इधर कर देते हैं। मोबाइल चार्जेस कैसा है, आउटस्टैंडिंग है, बराबर आउटस्टैंडिंग है ना, एक बार मुझे देखने दो।
जी हाँ, तो आउटस्टैंडिंग को क्या किया जाता है, प्लस किया जाता है। तो इसके लिए हम इधर आ, मतलब इसको प्लस कर देंगे आउटस्टैंडिंग मोबाइल चार्जेस को। तो मोबाइल चार्जेस आउटस्टैंडिंग इसका अमाउंट कितना दिया है आप लोग देख सकते हो, तीन सौ। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगी स्टूडेंट्स तीन सौ और इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीन हज़ार पाँच सौ। तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे एक्सपेंस क्या है बच्चों, फ्रेट। तो देखो फ्रेट, फ्रेट में हम क्या करेंगे, जो आउटस्टैंडिंग इसका फ्रेट है वो हम इसमें प्लस कर देंगे। आउटस्टैंडिंग मतलब अनपेड, जो अभी तक पे नहीं किया, ठीक है, पे नहीं किया मतलब पे तो करना पड़ेगा ना। तो कितना दिया है ये, पाँच सौ दिया गया है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं बच्चों फाइव हंड्रेड, दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आएगा, तीन हज़ार। ये लीजिए यहाँ पर हमने तीन हज़ार लिख दिया, ठीक है। ये तो इसका पहला इफेक्ट है। अभी दूसरा इफेक्ट इसका क्या होगा, तो ये जाएगा लाइबिलिटी साइड में, है ना। हम क्या लिखेंगे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस में, फ्रेट और आ, क्या था, मोबाइल चार्जेस। चलिए यहाँ पे मैं लिख देती हूँ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, क्या क्या, मोबाइल चार्जेस एंड फ्रेट, ठीक है। दोनों का अमाउंट हम लिख लेते हैं। मोबाइल चार्जेस कितना दिया है, तीन हज़ार दो सौ, और जो फ्रेट है ना वो कितना, पाँच, एक मिनट एक मिनट, मोबाइल चार्जेस तो तीन हज़ार था ना आउटस्टैंडिंग, तीन हज़ार नहीं तीन सौ, और जो फ्रेट था इसके ऊपर पाँच सौ, दोनों को जोड़ेंगे तो पाँच तीन कितना हो जाएगा, एट हंड्रेड, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिएगा हमने ये वाला एडजस्टमेंट भी कंप्लीट कर लिया है। फिर उसके बाद क्या है बच्चों, charge interest on capital. Capital के ऊपर हमें इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। तो जो इंटरेस्ट होता है उसको हम क्या करते हैं, कैपिटल में ला करके प्लस करते हैं ना। तो देखिएगा यहाँ पे प्लस का साइन और फिर हम इधर क्या लिखेंगे, interest on capital, interest on capital. चलो कैलकुलेट कर लेते हैं यहीं पर कितना परसेंट का दिया गया है, फाइव परसेंट का। तो कैपिटल का अमाउंट कितना है, पचास हज़ार, ठीक है। पचास हज़ार का पाँच परसेंट हमें कैलकुलेट करना होगा। तो देखिएगा कितना आएगा, और यहाँ पे डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो को कैंसिल कर दो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, यानी कि टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ जाएगा, बराबर। चलो इसको हम जोड़ करके यहाँ पे इसका जो अमाउंट है वो लिख देते हैं। तो ज़ीरो ज़ीरो यहाँ पे पाँच, यहाँ पर दो और यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइव, यानी कि फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब इसका दूसरा इफेक्ट कहाँ पर जाएगा, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कैपिटल के ऊपर अगर हम इंटरेस्ट दे रहे हैं प्रोप्रिएटर को तो वो हमारे लिए एक्सपेंस होगा, और अगर वो एक्सपेंस है तो कहाँ पर जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे students, to interest on capital, कितना आया था, दो हज़ार पाँच सौ। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, बराबर। फिर उसके बाद यहाँ पे लास्ट में देख लीजिएगा बच्चों क्या दिया है, goods of rupees two thousand distributed as distributed on free sample, ठीक है। अब ये कहाँ पर जाएगा, तो देखो अगर हम लोग मतलब इसके दो इफेक्ट होंगे ना, बताती हूँ कहाँ कहाँ पर जाएगा, सुनिए पहले मेरी बातों को सुन लीजिए।
देखिए हम क्या कर रहे हैं, जो हमारा गुड्स है ना उसको हम ऐसे ही फ्री में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, फ्री सैंपल के तौर पे, ताकि लोग उसको देखें और फिर हमारे जो भी गुड्स है उसको बाद में खरीदे, ठीक है। ऐसे ही पहले हम लोग फ्री में दे रहे हैं अपना एडवर्टाइजमेंट करने के लिए, ठीक है। यानी हम क्या कर रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, और अगर एडवर्टाइजमेंट किया जाता है तो वो कहाँ पे जाता है, वो जाता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में, क्योंकि वो हमारा क्या होता है स्टूडेंट्स, एक्सपेंस होता है, राइट। समझ पाए कि नहीं? तो पहला इफेक्ट इसका कहाँ पे जाएगा, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के इधर डेबिट साइड में चला जाएगा, ठीक है। और इसका दूसरा इफेक्ट कहाँ पर जाएगा, तो ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में। अब ऐसा क्यों है, तो देखो मैंने पहले भी बताया है, अभी भी बता रही हूँ कि गुड्स आपके पास से किसी भी तरीके से जाए, चाहे आपने उसको ऐसे ही फ्री में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया फ्री सैंपल के तौर पर, या फिर आपका गुड्स जो है वो मतलब ऐसे ही मतलब उसका नुकसान हो गया, ठीक है, मतलब किसी भी तरीके से अगर वो आपके पास से जाता है तो उसे हम कहाँ पे रिकॉर्ड करते हैं। देखो बस गुड्स की बात की जा रही है, बाकी चीजें नहीं, क्योंकि बिजनेस के अंदर मेन सोर्स ऑफ इनकम क्या होता है, गुड्स ही तो होता है ना। जब हम सामान को बेचते हैं तभी जाके हमको पैसा मिलता है, ठीक है। सामान बेचा और हमने पैसा लिया, ठीक है। इसीलिए गुड्स आपके पास से किसी भी तरीके से जाए उसे आप कहाँ पे रिकॉर्ड करोगे, यहाँ पर रिकॉर्ड करोगे, ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड करोगे, ठीक है। समझ पाए? तो क्या लिखेंगे, इसका दूसरा इफेक्ट कहाँ पर जाएगा, तो इस साइड जाएगा। तो चलिए फिर दोनों समझ में आ गया ना, चलो हम लिखते हैं। पहला तो यहाँ पर लिखेंगे टू एडवर्टाइजमेंट करके, टू एडवर्टाइजमेंट, कितने का एडवर्टाइजमेंट किए, 2000 का, चलो लिख दो यहाँ पर 2000। दूसरा इफेक्ट इधर आएगा, क्या लिखेंगे, by goods distributed as free sample, याद रहेगा ना, भूलना मत, goods distributed as free sample. देखो जब भी ये आता है ना, बार बार आप लोग को वही बात समझाती हूँ ताकि आप एग्जाम में गड़बड़ ना करो, क्योंकि इसमें गलती होने का बहुत चांस है, तो ऐसी गलती आप लोग ना करो, इसके लिए बार बार बताती हूँ, ठीक है। कितना, 2000। तो यहाँ पे हमने सारे एडजस्टमेंट कर लिए हैं, देख लो कुछ बाकी तो नहीं है, सब कुछ हमने लिख लिया प्रॉपरली अच्छे तरीके से, एवरीथिंग, हाँ सब कुछ लिख लिया है। अब हमें ये पता लगाना है कि हमको यहाँ पे आ, मतलब फ़ायदा हुआ या फिर नुकसान हुआ। अब ये कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए हमें टोटल करना पड़ेगा। तो चलो फिर शुरू हो जाते हैं, फटाफट से इसका टोटल करते हैं। कौन सा वाला साइड ज़्यादा आएगा, पहले हम इधर का ही टोटल कर लेते हैं। तो चालीस हज़ार और बत्तीस हज़ार और दो सौ, तो चालीस हज़ार फिर बत्तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार हो गया ना, फिर दो हज़ार, सेवेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है। तो देखिएगा इस साइड का टोटल कितना आया बच्चों, सेवेंटी फोर थाउजेंड, और मुझे लगता है कि यही वाला साइड ज़्यादा होगा। चलो पहले मैं इधर लिखती हूँ सेवेंटी टू थाउजेंड, ये है क्रेडिट वाला। अभी डेबिट वाला सेवेंटी टू नहीं सेवेंटी फोर। चलो अभी क्रेडिट वाला, ये डेबिट वाला हम कर लेते हैं। पहला तो हो गया ना ये वाला साइड, दस हज़ार तीन सौ सत्तर प्लस तीन पाँच तीन पाँच दो छः जीरो तीन हज़ार एक हज़ार पाँच सौ दो हज़ार चार सौ और फिर है सात सौ सत्तर, ठीक है। तो देखिएगा कितना आ गया बच्चों, fifty three thousand three hundred. तो देखो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ fifty three thousand three hundred. अब मुझे बताओ कौन सा वाला साइड ज़्यादा है, डेबिट वाला कि क्रेडिट वाला? क्रेडिट वाला ज़्यादा है, यानी कि हमको क्या होगा यहाँ पर प्रॉफिट होगा, ठीक है। अब कितने का प्रॉफिट होगा पता लगा लिया जाए, चलो देख लेते हैं, माइनस कर देते हैं तो कितना आया आप यहाँ पे देख सकते हो बीस हज़ार सात सौ, यानी कि हमें ना ग्रॉस प्रॉफिट हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड का, बराबर। तो चलिए फिर यहाँ पर हम लिख देते हैं, देरी किस बात की, यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट लिखते हैं पहले तो बीस हज़ार सात सौ, माइनस करके देखोगे ना यही आएगा, मैंने माइनस किया, ठीक है, तभी आप लोग को बता रही हूँ। देखो सात आया, फिर इधर ज़ीरो आया कि नहीं बोलो, बीस हज़ार सात सौ, ठीक है। और थोड़ा सा नीचे जाना पड़ेगा इसका टोटल लिखने के लिए, आ जाओ आ जाओ, अब तुम नीचे आ जाओ। सेवेंटी फोर थाउजेंड और इस साइड भी उतना ही, ठीक है, समझ गए। तो यहाँ पर आपका ये जो ट्रेडिंग अकाउंट है ये होता है कंप्लीट। यहाँ पे लिख देते हैं to gross profit carried down, ये भी तो लिखना पड़ेगा ना, देखो मैं भूल रही थी। अब ये जो ग्रॉस प्रॉफिट आया है इसे हम क्या करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ला करके लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए लिख देते हैं, कहाँ पर लिखेंगे, ऐसे क्रॉस होता है, यहाँ पे लिखेंगे बच्चों by gross profit brought down. कितना, ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड, ठीक है। चलो अब इसका टोटल कर देते हैं, तो बीस हज़ार सात सौ, दो हज़ार, फिर ये three four zero zero, twenty six thousand one forty. इस साइड का देखो टोटल कितना आया है, twenty six thousand one hundred and forty, बराबर। फिर अभी उस साइड का टोटल हम करके देख लेते हैं, तो इधर दिया है तीन हज़ार पाँच सौ, फिर है एक हज़ार, फिर यहाँ पे तीन सौ साठ, एक हज़ार दो सौ चालीस, पाँच तीन सात जीरो, दो हज़ार, सात सौ साठ, आठ सौ, पच्चीस सौ, दो हज़ार। देखो बच्चों, इस साइड का टोटल कितना आया? उन्नीस हज़ार पाँच सौ तीस, nineteen thousand five hundred and thirty. यानी आ, कौन सा वाला साइड ज़्यादा है? क्रेडिट वाला ज़्यादा है, डेबिट वाला कम है। मतलब हमें यहाँ पर क्या होगा? तो प्रॉफिट होगा। अब कितने का नेट प्रॉफिट होगा ये हमें कैसे पता चलेगा? तो माइनस करके पता चलेगा। चलो माइनस कर देते हैं ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड ये वन फोर्टी में से one nine five three zero को चलो माइनस करते हैं, minus twenty six thousand one four zero. तो देखो बच्चों, माइनस करने के बाद कितना आता है? छः हज़ार छः सौ दस, यानी कि इतने का हमको क्या हुआ? नेट प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो चलिए आ जाइए, यहाँ पर मैं लिखती हूँ कितना था, छः हज़ार छः सौ दस। आ जाइए, to net profit carry down six thousand six hundred and ten, ठीक है। इसको मैंने ये सर्कल में कर दिया। अब उसके बाद जो ये टोटल था ना, ये बड़ा वाला अमाउंट, इसे हम दोनों साइड में लिख देंगे। तो देखिएगा यहाँ पे मैं आप लोगों को लिख करके बताती हूँ कैसे होगा। यहाँ पर ये बड़ा वाला अमाउंट लिख दीजिए twenty six thousand one forty, ठीक है। चलो आ जाओ यहाँ पर, ठीक। अब ये जो नेट प्रॉफिट आया है इसे हम क्या करेंगे, इधर कैपिटल में ला करके प्लस कर देंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं प्लस नेट प्रॉफिट कितना, छः हज़ार छः सौ दस। चलो अब जोड़ करके फाइनली इसका अमाउंट बाहर लिख देते हैं ज़ीरो, यहाँ पर आ जाएगा एक, छः पाँच ग्यारह का एक, एक आया छः दो आठ एक नौ, मतलब fifty nine thousand one hundred and ten यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, तो जो बैलेंस शीट है इसको टैली करना होगा। चलो ये भी हम कर देते हैं। देखिए बच्चों, यहाँ पर जब भी हमने इसका टोटल किया तो कितना आया, one lakh twenty three thousand one hundred and seventy, और दोनों साइड में यही आया है। आप लोगों ने भी किया होगा तो आपको यही आंसर मिला होगा, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली आपका ये जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है ये होता है कंप्लीट, मतलब चैप्टर नंबर नाइन हमने पूरा के पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो अभी आपकी बारी है पढ़ने की, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। कुछ भी डाउट रहता है तो मुझे आप ज़रूर बता सकते हैं। Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप सभी लोग जुड़ जाइए, वहाँ पर आप लोग अपने दोस्तों के साथ डिस्कस करके जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, अभी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। चलो बाय एवरीवन।